Palti Pe Palti, दो और दो चार होते हैं। नहीं नहीं, ये क्या कह रहे हो भाई? अरे यार सॉरी सॉरी सॉरी, दो और दो चार नहीं, दो और दो बाईस होते हैं। अरे ये क्या हो गया तुम्हें, स्कूल नहीं गए थे क्या? दो और दो बाईस नहीं, दो और दो चार होते हैं। दो और दो चार नहीं, दो और दो पांच होते हैं, ये भी सुना। आजकल कुछ इसी किस्म का माहौल बना हुआ है, कुछ नोटिफिकेशंस को लेके, कभी ये कभी वो, कभी ट्रेनें फ्री, कभी ट्रेनें चार्ज, कभी ट्रेनों के पैसे देंगे कभी नहीं देंगे, आज नहीं देंगे, फिर कोई उंगली कर देगा, फिर हम देंगे, पचासी परसेंट ये देगा, पंद्रह परसेंट वो देगा, कभी ऐसे कभी वैसे। इसी को लेके ये एक वीडियो बना रहा हूं मैं, और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग आपको मैं ट्वीट दिखाने वाला हूं जो मैंने पढ़ी ट्विटर पर। प्रोसेनजीत दत्ता जी कहते हैं, This is my clarification about the clarification issued yesterday, which was issued in the revised notification in the day earlier of the guidelines given the previous day. But let me clarify that tomorrow there will be a notification to clarify the clarification issued today. जब इतनी सारी कंफ्यूजन पैदा की जाती है ना, तो जनता में, मिडिल क्लास में कॉन्फिडेंस बढ़ता नहीं है, कॉन्फिडेंस की वाट लगाई जाती है। और यही सब मुझे आजकल देखने को मिल रहा है। दोबारा से पढ़ता हूं, देखो आप भी कोशिश करना, बड़ा मजा आएगा। पूरी अंग्रेजी नहीं भी आती होगी ना आपको, टूटी फूटी भी आती होगी ना, तो भी ट्राई करना, बहुत मजा आएगा पढ़ के। दोबारा पढ़ते हैं। This is my clarification about the clarification issued yesterday, which was issued in the revised notification the day earlier of the guidelines given the previous day. But let me clarify that tomorrow there will be a notification to clarify the clarification issued today. इतने पढ़े लिखे लोग, इतने पढ़े लिखे ऑफिसर्स, इतने पढ़े लिखे मंत्री जब दो कदम आगे नहीं सोच सकते ना, तब कुछ लोग मास्टर स्ट्रोक मार जाते हैं। ये ट्रेनों को लेके ही बात कर रहा हूं मैं। एक पार्टी ने सरकार को कहा आप तो पैसे दे नहीं रहे तो हम पैसे दे देते हैं। फिर सरकार को मिर्चियां लगी। फिर सरकार ने कहा नहीं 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 नहीं, वो पहले वाली नोटिफिकेशन वैलिड नहीं थी, अब ये नई वाली नोटिफिकेशन वैलिड है। उसमें मास्टर स्ट्रोक देखो कहां हुई। जिस पार्टी ने यह कहा था ना कि पैसे हम दे देते हैं अगर सरकार के पास पैसे नहीं है तो, ना तो उस पार्टी को पैसे देने पड़े और ऊपर से वाह वाह लूटी जनता से वो अलग, और सरकार जो इधर से उधर पलटी मार रही थी, Palti Pe Palti, Palti Pe Palti, पैसे तो उनको खर्चने पड़ रहे हैं। अगर मैं पांच फुट छह इंच robinhood ये सवाल पूछ लेता हूं कि इतने करोड़ों रुपए का केयर फंड का पैसा कहां जा रहा है, तो गालियां पड़नी शुरू हो जाती मुझे। क्यों? क्योंकि कड़वा लगता है सवाल। क्यों? गालियां देने से क्या लगता है, मेरा मुंह पकड़ लोगे आप, मुंह बंद कर दोगे मेरा? ये सिर्फ मेरी आवाजें नहीं है, ये हर मिडिल क्लास के आदमी में जो मन में ना यही चल रहा है आजकल। तो जवाब देने की हिम्मत रखो, क्लैरिफ-, क्लैरिफाई करने की हिम्मत रखो, क्लैरिटी देने की हिम्मत रखो। ये Palti Pe Palti ज्यादा देर नहीं चलेगी अब। जय जनता, ठोको शेर।